हेलो स्टुडेंस आज हम एवियस में लेस्न 11 करेंगे अवर प्राइट पार्ट टू आज चार जगदीश चंद बोस्ट जगदीश चंद बोस्ट वाज एक ग्रेट साइन्टिस्ट ऑफ इंडिया जगदीश चंद जगदीश चंद बोस्ट थे हमारे देश के बहुत ही बड़े ऋपाई बभाढ़ाई में जएसी बोस्ट आपने पभाणाई में की परती इंडिया During his childhood, उनके बच्पन के दोरान, he studies रामयन और महाभारत, उन्होंने रामयन और महाभारत भी पड़ी, he had a versatile personality, वर्ष्टाइल में सोता है बहु मुखी, ठीक है उनका ब्यक्तुत्त्य बहु मुखी था, आगे है he learnt gymnastic and boxing also, ठीक है उन्होंने gymnastic और मुक्के बाजी भी सीखी He was very fond of plant and animals, ठीक है, fond means होता है सोखीन, वो पौधों और जानवरों के भी बहुत सोखीन थे, right from his childhood, उनके बच्पन से, he used to spend his leisure time, वो अपने फुर्षत का time with plant and animals, यानि पौधों और जानवरों के साथ ही अपने फुर्षत का time spend करते थे Professor Jesse Boss was interested in both biology and physics, जो Professor Jesse Boss थे, वो biology यानि जिविग्यान और भोती बिग्यान दोनों उसमें बहुत ही interested थे He was a keen researcher, researcher मतलब होता है, सोध करता, वो एक बहुत ही उत्सुक सोध करता थे आगे है, using electric wax, ठीक है, विद्धुत तरंगों का उप्योग है आगे है, he succeeded in ringing and electric bell, वो succeed मतलब वो सफल हुए electric bell है जो हमारे जो electric bell होती है, ringing करने बजाने में and firing a revolver placed 23 meters away, वो 23 meter दूर तक एक revolver को बजाने में और बिजली की घंटी बजाने, firing करने में भी सफल हुए He was against the law of patent, वो क्या है, वो लागे, patent के कानून के खिलाब थे JC boss domesticated any production that plants are sensitive to, JC boss ने प्रदर्शित किया कि पौदे भी सम्वेदन सील होते हैं, according to him, उनके हिसाब से plant also feels sorrow and joy, sorrow मतलब दुख, उनके हिसाब से पौदे भी दुख और आनंद का अनभव करते हैं, को की?